स्वागत है साथियों। Drishti quick book के समरी लेक्चर में हम लोग पढ़ रहे थे प्रकाशिकी। आज उसमें तीसरा लेक्चर हम लोग पढ़ेंगे लेंस। तो आइए देखते हैं जो अभी तक हमने पढ़ा पिछले लेक्चर में क्रांतिक कोण, पूरांतरिक परावर्तन। इसके बाद हमने कहा था कि आपसे मैं लेंस पे डिस्कस करूँगा, लेकिन मैंने कहा था कि जो पहला उत्तल और अवतल दर्पण का है उसको आप जो पहला वीडियो है उसको ज़रूर देख लीजिए या फिर उस बुक में पढ़ लीजिए, तभी आपको ये अच्छे से समझ में आएगा। तो लेंस जो है दो पृष्ठों से घिरा हुआ होता है, कोई पारदर्शी माध्यम होता है जिसके एक या दोनों पृष्ठ गोलीय होते हैं, ठीक है। तो इसका अर्थ यह है कि लेंस कम से कम एक पृष्ठ गोलीय होता है। तो इसलिए लेंस क्या होता है, जो उभरा होगा उत्तल होगा, जो दबा होगा वो अवतल होगा। तो देखिए इसमें कई आपको टाइप्स दिए गए हैं, by convex, plano convex, concavo convex. तो इसे आपको कई मिलेंगे, मतलब लेंस ये सभी आकार के होते हैं, आपको कहने का मतलब ये है, और उनके उनके ज़रिए आप पता भी लगा सकते हैं कि कौन सा किस टाइप का होता है। अब लेंस चूँकि ज़्यादातर कांच से ही यूज, कांच से ही बना होता है, तो कांच का अपवर्तनांक जो होता है वो किससे ज़्यादा होता है, वायु से ज़्यादा होता है। ये हम लोग अपने कल के वीडियो में देख चुके हैं। तो होता क्या है कि लेंस से वायु में जाने पर प्रकाश का अपवर्तन होता है। जब लेंस से वायु में प्रकाश जाता है तो उसका अपवर्तन हो जाता है। क्यों? लेंस सघन माध्यम है, वायु जो है विरल माध्यम है, तो अपवर्तन होगा। तो लेंस विशिष्ट व्यवहार प्रदर्शित करता है, है ना। तो इसका मतलब इसकी वजह से जो हमने पढ़ा था अपवर्तनांक, वही हमें यहाँ भी लगभग देखने को मिलेगा। तो कुछ चीज़ें इसमें आती हैं कि यदि लेंस को कांच के समान अपवर्तनांक वाले तरल में डुबोया जाए तो क्या होगा, कांच से अधिक अपवर्तनांक वाले तरल में डुबोया जाए तो क्या होगा, कांच से अधिक अपवर्तनांक वाले तरल में डुबोया जाए तो क्या होगा। ऐसे दो तीन स्टेप हैं। तो यदि समझिए कि यदि लेंस को कांच के समान अगर यानी कि समान अपवर्तनांक वाले तरल में डुबोया जाए तो लेंस जो है वो समतल पेट प्लेट की भांति व्यवहार करेगा, इसकी फोकस दूरी अनंत और क्षमता शून्य हो जाएगी। यदि लेंस को कांच से अधिक अपवर्तनांक वाले तरल में डुबोया जाए तो लेंस की प्रकृति बदल जाएगी, अर्थात अवतल लेंस उत्तल लेंस की तरह और उत्तल लेंस अवतल लेंस की तरह व्यवहार करेगा। यानी कि कांच से अधिक अगर किसी का अपवर्तनांक है, ऐसे तरल में अगर डुबोया गया तो इसकी प्रकृति क्या होगी, पलट जाएगी, उत्तल का अवतल और अवतल का उत्तल हो जाएगा। जल में डूबे हुए वायु के बुलबुले की भी ठीक यही स्थिति होती है, क्योंकि कांच से अधिक अपवर्तनांक वाले तरल में डूबे उत्तल लेंस के जैसा ये व्यवहार करता है, तो यह बुलबुला जो है अवतल लेंस की भांति व्यवहार करता है।
आइए देखते हैं उत्तल लेंस, कॉन्वेक्स लेंस की बात करेंगे। कॉन्वेक्स लेंस को कहते हैं कन्वर्जिंग लेंस। इसमें दरअसल होता क्या है कि ये प्रकाश किरणों को अभिसरित करता है, तो इसीलिए इसका नाम पड़ेगा अभिसारी या कन्वर्जिंग लेंस। देखिए यहाँ पे रेज आकर के और सभी क्या हो रही हैं, फोकस पे अभिसरित हो जा रही हैं, तो इसीलिए इसको कहते हैं कन्वर्जिंग लेंस। दूसरा कौन सा होगा, तो अपसारी होगा या फिर डाइवर्जिंग होगा। तो ये प्रकाश किरणों को क्या करता है, अपसारित कर देता है अवतल लेंस। तो इसके देखिए जो जाएगा तो इस तरीके से इसमें डाइवर्जन हो जाएगा, तो इसको कहेंगे डाइवर्जिंग लेंस। तो दोनों का हिंदी इंग्लिश थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। आइए जो इसका इमेज होता है इसको भी समझते हैं, क्योंकि इसको हम लोग समझ चुके हैं कि वक्रता केंद्र क्या होता है। चूँकि दो इसमें गोले होते हैं तो दोनों का जो सेंटर होगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर, वो आपका, तो लेंस में दो वक्रता केंद्र होते हैं। प्रिंसिपल एक्सिस आपने देखा ही था पिछले वीडियो में। ऑप्टिकल सेंटर कौन सा होगा, जो ओ होता है, जिसमें पी रहता था, यहाँ पर क्या होगा, ओ होगा। मुख्य फोकस, प्रिंसिपल फोकस कहाँ होगा, तो जहाँ पर या तो अभिसरित हो रही होगी या तो जहाँ अपसरित हो रही होगी जहाँ से, तो ये आपके फोकस F one F two आपको देखने को मिल रहे होंगे, ठीक है। अब उत्तल लेंस जो है और जो फोकस दूरी होगी मुख्य प्रकाशिक केंद्र से प्रकाशिक केंद्र की दूरी जो होगी मुख्य फोकस के प्रकाशिक केंद्र से दूरी, वो फोकल लेंथ होकर लाएगी आपकी। जो क्वेश्चन बनते हैं हमारे उसको देखते हैं। उत्तल लेंस जो प्रतिबिंब बने हैं, तो उत्तल लेंस वाला जो प्रतिबिंब है यहाँ पर आपको एक टेबल दिया गया है। टेबल में आपको देखना है, पहले एक तरफ से देख लेते हैं कि वस्तु की स्थिति किधर सरक रही है। तो अनंत से टू एफ वन जा रही है, ये टू एफ वन रहा आपका इमेज में। अगर मैं इसको थोड़ा सा और ऊपर कर लूँ तो आपको और आसानी से समझ में आ जाएगा। तो वस्तु की स्थिति अनंत पर होती है, यानी कि बहुत दूर होगी। टू एफ वन से परे होगी मतलब इससे थोड़ा पास होगी। टू एफ वन पर होगी मतलब इस पर होगी, और F one two F one के बीच में होगी तो यहाँ हो सकती है, और एफ वन से परे हो सकती है तो ये इधर हो सकता है, एफ वन पर, माफ़ कीजिएगा, एफ वन पर हो सकता है तो यहाँ पर हो सकता है, और फोकस एफ और इसके बीच में होगा तो यहाँ पर। तो यानी कि वस्तु को हम किधर बढ़ा रहे हैं, लेंस की तरफ बढ़ा रहे हैं, ठीक है। ये जो ये मैं बता रहा हूँ ये अवतल के इमेज पे बता रहा हूँ, लेकिन चूंकि आपके बगल है इसलिए बता दे रहा, ये आपका है उत्तल, ठीक है। तो ये आपका उत्तल वाला इमेज ये होगा। यहाँ पर आप एक एक स्टेप देखेंगे तो इनमें सब पे क्या हो रहा है, एक एक स्टेप जैसे हमने पिछले वीडियो में डिटेल में देखा था, तो वो आपको वस्तु कहाँ पर है, अनंत पर है तो उसका फोकस कहाँ पर बनेगा, वास्तविक उल्टा बनेगा, बिंदु के आकार का बनेगा, है ना। इसी तरीके से टू एफ वन से दूर है, तो एक एक स्टेज देख लेते हैं तो आपको वो टेबल समझ में आएगी। तो पहला अनंत पर है, यानी कि आपकी कोई वस्तु यहाँ पर है तो उसका जो प्रतिबिंब बनेगा वो यहाँ पर बिंदु के आकार का होगा, हमें वास्तविक उल्टा बिंदु के आकार का इमेज प्राप्त होगा। तो बहुत दिखाई नहीं देगा, समझ में नहीं आएगा, जो यानी कि बहुत छोटा होगा। अब साइज़ भी धीरे धीरे बढ़ेगी।
तो फिर क्या होगा, बियॉन्ड टू वन यानी कि two F one, two F one से थोड़ा इधर होगा, पास में जो एरो बना हुआ है इसको देखिए, मैंने एक इसको फेस का भी आकार बनाने की कोशिश करी है ताकि आप इसको समझ जाएं कि फेस देखिए यहाँ पर उल्टा हो गया, इसका मुंह देखिए उल्टा हो गया। तो इससे भी आपको आइडिया लगेगा कि उल्टा वास्तविक मिलेगा, उल्टा मिलेगा और कैसा होगा, छोटा हो जाएगा, यानी कि जो पहले बिंदुओं के आकार का था वो उससे थोड़ा बड़ा। तो ये वाली टेबल आपको ध्यान रखना है कि देखिए इसको अगर आप अच्छे से याद कर लें कि ये लेंस की तरफ जो है ये बढ़ रहा है, इसमें क्या हो रहा है इसका आप देखें तो ये भी जो है कहाँ पर आपका फोकस बन रहा है ये आपको देखना है। तो ये आपके विपरीत में जाएगा, किस पर जाएगा, लेंस से दूर जाएगा। अब दूसरा देखिए जो आकार है, देखिए पहले अत्यंत छोटा होगा, फिर छोटा होगा, फिर समान आकार का होगा, फिर बड़ा होगा, फिर असीमित रूप से बड़ा होगा, अत्यधिक आवर्धित होगा और बड़ा आवर्धित होगा। ठीक है, इमेज कौन से प्राप्त हो रहे हैं उत्तल से, तो पहली जो पांच कंडीशन है उसमें वास्तविक और उल्टा मिलेगा, बाद में जो आएगा आभासी तथा सीधा आएगा। तो जब आप अवतल लेंस पढ़ रहे थे तो कुछ आपको ऐसी स्थिति, अवतल दर्पण जब पढ़ रहे थे कुछ ऐसी स्थिति आपको देखने को मिल रही थी जो यहाँ गोलीय यानी कि उत्तल लेंस में मिल रहा है। तो ये एक एक इमेज आपके दिए गए हैं कि टू एफ वन पर होगा तो वास्तविक छोटा उल्टा मिलेगा, उसके बाद टू एफ वन पर स्टेज पर जब आएगा तब भी वास्तविक उल्टा समान आकार का मिलेगा। जब एफ वन से टू एफ वन के बीच में आएगा तो वास्तविक उल्टा बड़ा आवर्धित मिलेगा। एफ वन पर होगा तो आपको वास्तविक उल्टा बहुत बड़ा होगा। दरअसल इसको हमने पहले जो वीडियो है उसमें अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है, इसलिए मैं यहाँ पर इसको बहुत डिटेल में नहीं बता रहा। तो आप उसको वहाँ देखेंगे तो कैसे इमेज बन रही थोड़ा आप उसको समझ पाएंगे। तो ये स्टेज आपसे क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है कि अगर उत्तल लेंस के सामने कोई वस्तु टू एफ वन पर है तो उसका आकार कैसा होगा, तो टू एफ वन पर है तो उसका आकार होगा समान। तो आप वो दो तीन स्टेज देख लीजिए कि किस स्टेज पे जाके वस्तु रुकती है, ठीक है। तो आपको एक आइडिया लग जाएगा कि बिंदु आकार का, छोटा आकार का, समान आकार का, बड़ा, सीमित रूप से बड़ा, इस तरीके से। और पहली पांच कंडीशन में आपको वास्तविक उल्टा मिलेगा। और जब स्थिति कहाँ आ जाएगी, स्थिति इमेज में देखिए जब आपके फोकस जो है और ओ इसके बीच में आ जाएगी कोई वस्तु, तब आभासी आपको प्रतिबिंब मिलने लगेगा, आभासी और सीधा प्रतिबिंब मिलेगा, ठीक है। तो ये वाला अवतल लेंस से बना, जब अवतल लेंस से प्रतिबिंब बनेगा तो हमेशा आभासी सीधा बनेगा। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस लेंस द्वारा हमेशा आभासी और सीधा प्रतिबिंब प्राप्त किया जा सकता है, तो अवतल लेंस द्वारा बने प्रतिबिंब द्वारा आभासी और सीधा प्रतिबिंब प्राप्त किया जा सकता है, लेकिन ये बड़ा नहीं होगा, ये छोटा ही होगा। जब आभासी और सीधा की बात की जाए तो वो आपके <coughs> उत्तल लेंस से भी प्राप्त किया जा सकता है, लेकिन वो बड़ा होगा, तो ये ध्यान रखना है साइज़ में, ठीक है। तो अवतल लेंस से कौन सी इमेज बनती है इसको लेके क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब एक क्वेश्चन यहाँ लेंस की क्षमता को लेकर के पूछा जाता है। इसमें जो आपका फार्मूला दिया हुआ है P is equal to one upon F, तो इसके ज़रिए आप निकाल सकते हैं कि अगर कह दिया जाए किसी वस्तु की दूरी जो है पचास सेंटीमीटर है तो उसकी क्षमता कितनी होगी। तो पचास सेंटीमीटर का है तो आप उसको निकालें कि P is equal to one upon F है तो आपकी दूरी जो है दी हुई यानी कि वन अपॉन फिफ्टी सेंटीमीटर का मतलब हुआ पॉइंट फाइव, तो पॉइंट फाइव से उसको मल्टीप्लाई करेंगे टू। तो इसमें ध्यान रखने वाली बात यह है कि दो डाइऑप्टर होगा ये, लेकिन अब दो डाइऑप्टर प्लस हो माइनस होगा कि प्लस होगा ये देखने वाली बात है। तो यहाँ आप समझिए कि लेंस की क्षमता जो होती है डाइऑप्टर उसका मात्रक होता है, उसको मीटर से व्यक्त करते हैं। तो हमने अभी जो 50 सेंटीमीटर उदाहरण दिया उसमें दो डाइऑप्टर आया तो, लेकिन सवाल ये है कि प्लस होगा कि माइनस होगा। तो आपको ध्यान रखना है कि अगर उत्तल लेंस से पूछा गया होगा तो प्लस टू आएगा और अगर अवतल लेंस से कहा गया होगा तो माइनस टू आएगा। तो हमेशा उत्तल लेंस से क्षमता कैसी होती है, धनात्मक होती है, और अवतल लेंस की क्षमता कैसी होती है, ऋणात्मक होती है। तो ये आपको ध्यान रखना है, नहीं तो ये आपका गलत हो जाएगा, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है यहाँ से। अब लेंसों के उपयोग क्या होते हैं, तो आवर्धक ग्लास यानी कि मैग्नीफाइंग ग्लास बनाने में उत्तल लेंस का प्रयोग होता है। दृष्टि दोष को निवारण करने में इसका उपयोग होता है। तो स्पष्ट न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए कोई चीज़ स्पष्ट देखने के लिए, 25 सेंटीमीटर आंखों से दूर होना चाहिए वस्तु, तभी आप उसका देख पाएंगे, क्योंकि इससे कम हो जाएगा तो आपको अच्छे से दिखाई नहीं देगी। ठीक है, तो अब ये जब हमारी आंखें इसको अच्छे से देख नहीं पाती हैं निकट और दूर की वस्तुओं को, तब यहाँ से आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, और ये तो बहुत फेवरेट सेगमेंट रहा है। दूरदृष्टि दोष का मतलब है इसमें जो दूर लगा है तो ये समझिए कि दूरदृष्टि दोष है तो दूर ही दिखाई देता है, और निकट दृष्टि दोष है तो मतलब उसको निकट ही दिखाई देता है। ठीक है, वो दृष्टि दोष पर मत जाइए, हमेशा याद रखिए कि उल्टा इसमें लिखा रहता है। इसका इंग्लिश नाम ज़रूर याद कर लीजिए, क्योंकि ये आप, आपको बहुत कंफ्यूज करेगा, कभी-कभी वो हिंदी देते ही नहीं है। तो आपको नाम क्या देना है, नाम में आपको रखना है इसकी जो इंग्लिश है हाइपरोपिया, और दूसरा कौन सा होगा मायोपिया, यानी कि आपका ये लॉन्ग साइटेडनेस और शॉर्ट साइटेडनेस, ये दोनों का इंग्लिश आपको याद रखना है। कभी-कभी वो खाली हाइपरोपिया और मायोपिया ऐसे ही दे देगा तो आपको कन्फ्यूज़न नहीं हो, इसलिए अभी से ही बता दे रहा है कि इसको याद रखिएगा। तो दूरदृष्टि दोष में होता क्या है कि इसमें क्या होता है कि वस्तुओं का जब प्रतिबिंब होता है वो दृष्टिपटल से पीछे बनता है। तो इस पर क्या करेंगे, इस पर अगर उत्तल लेंस लगा देंगे तो उत्तल लेंस चूंकि अभिसारी लेंस की तरह कार्य करेगा, तो जो दृष्टिपटल के पीछे प्रतिबिंब बन रहा है उसको दृष्टिपटल पर फोकस कर देगा तो उसको दिखाई देने लगेगा। तो आपसे सवाल यही पूछा जाता है कि दूरदृष्टि दोष दूर करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, तो उत्तल। ठीक है, दूर में भी ऊ की मात्रा है और उत्तल भी ऊ है, तो ऐसे याद रखेंगे दूर के साथ उत्तल लगाना है, तो ऐसे आपका कंफ्यूज गलत नहीं होगा। निकट दृष्टि दोष देखिए, निकट दृष्टि दोष में क्या होगा, उसको निकट ही दिखाई देता है, ऐसे आप याद रखिए, यानी कि दूर नहीं दिखता है।
तो इसमें क्या होगा मायोपिया में, इसमें प्रतिबिंब दृष्टिपटल से पहले बनता है। ये पहले बाद वाला ज़रूर याद रखिएगा कि ये जो है ये पहले ही बन जाता है, इसलिए उसको दिखाई नहीं देता। तो बाद में वो जो उस पर अवतल लेंस लगाया जाएगा तो वो डाइवर्जन करेगा और उसको दृष्टिपल, दृष्टिपटल पर ले जा करके फोकस कर देगा, तो उसको दिखाई देने लगेगा। तो आपको डाइवर्जिंग लेंस यानी कि आपको अवतल लेंस का प्रयोग करके आपको निकट दृष्टि दोष दूर करना है। तो ये आपसे क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है और कई बार आप कन्फ्यूज़न में पता होते हुए भी आप गलत कराते हैं। एक अगला है जरा दूरदर्शिता, प्रेसबायोपिया। ये क्या होता है, जिसकी एज ज़्यादा हो जाती है तो उसको न नज़दीक दिखाई देता है अच्छा, न दूर अच्छा दिखाई देता है, तो उसको बाईफोकल चश्मे का प्रयोग किया जाता है। उसमें दोनों लेंस लगे होते हैं, ऊपर अवतल लगा होता है, नीचे उत्तल लगा होता है। तो अवतल जो होगा <coughs> वो दूर देखने के लिए होगा और जो उत्तल लगा होता है वो पढ़ने के लिए होगा, ठीक है। आइए अब एक है अबिंदुकता। इसमें क्या होता है, आँख की वक्रता में सममित की कमी होने पर दोष उत्पन्न होता है। इसके लिए बेलनाकार लेंस का प्रयोग करते हैं। तो अबिंदुकता में किसका प्रयोग करते हैं, बेलनाकार लेंस का, सिलेंड्रिकल लेंस का। एक आता है परसिस्टेंस ऑफ विजन। तो सिनेमा को दिखाने के लिए 24 फ्रेम प्रति सेकंड का उपयोग किया जाता है। दरअसल क्या होता है कि अगर किसी दृश्य को हटा लेने पर भी वो दृश्य जो है एक बटे सोलह सेकंड तक हमें दिखाई देता रहेगा, तो इसलिए सिनेमा जो है वो 24 फ्रेम प्रति सेकंड का उपयोग करता है हमें दिखाने के लिए। आइए डिस्पर्सन ऑफ लाइट देखते हैं। डिस्पर्सन ऑफ लाइट में क्या है, जब प्रकाश किरण को किसी प्रिज्म से गुजारा जाता है तो कौन से रंग हमें प्राप्त होते हैं। तो अब आप जानते हैं कि विजिबल लाइट में सात रंग हैं, वो सातों रंग आपको यहाँ पर मिलते हैं। दरअसल इनकी जो तरंगदैर्ध्य होती है वो अलग-अलग होती है। तो मैंने तरंगदैर्ध्य लिख दिया है, इसको हम पढ़ा भी चुके हैं। एक बात ध्यान रखना है कि इसमें तरंगदैर्ध्य जो है वो आपका नीचे से ऊपर की ओर बढ़ती है। तो अधिकतम तरंगदैर्ध्य किसकी हुई, लाल की, और सबसे कम किसकी हुई, बैंगनी की हुई। तो अपने अपने तरंगदैर्ध्य के कारण ये ऐसे प्रिज्म से निकलती हैं, परावर्तित हो जाती हैं। जो इंद्रधनुष बनता है वो दरअसल इसी जो अपवर्तन परावर्तन होता है इसी के कारण और पूर्वांतरिक परावर्तन के सम्मिलित प्रभाव से इंद्रधनुष दिखाई देता है। इंद्रधनुष की खास बात यह है कि सूर्य के हमेशा विपरीत में दिखाई देगा, यानी कि अगर सुबह पूरब में है सूर्य तो इंद्रधनुष कहाँ होगा, पश्चिम में, और शाम को चूँकि सूरज पश्चिम में होगा तो किधर बनेगा, पूर्व में इंद्रधनुष बनेगा। ठीक है, दोपहर में इंद्रधनुष दिखाई नहीं देता है। कभी-कभी दो इंद्रधनुष भी बनते हैं, कभी-कभी तीन इंद्रधनुष भी बनते हैं। तो इसमें जो चमकीला होगा पहला वाला उसको कहेंगे प्राथमिक इंद्रधनुष, ठीक है, और जो दूसरा होगा वो द्वितीयक इंद्रधनुष होगा। इसमें ध्यान रखने वाली बात यह है कि इसमें रंगों का क्रम जो है वो उलट जाता है। तो जो प्राथमिक इंद्रधनुष होगा ये वाले में, इसमें अगर आप देखेंगे तो इसमें लाल जो है आपके ऊपर की तरफ होगा, ठीक है, लाल बाहर की तरफ होगा, रेड। और जब आप बड़ा वाला इंद्रधनुष देखेंगे, कभी आपको देखने का अगर मौका मिलेगा तो आप देखिएगा कि जो ऊपर धुंधला वाला होगा इसमें जो लाल होगा वो अंदर की तरफ होगा, लाल का रंग, ठीक है। तो अगर दो इंद्रधनुष निकले होंगे, इस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगर नहीं आपको समझ में आ रहा है तो एक बार गूगल करके सर्च करिएगा कि जब दो इंद्रधनुष निकलते हैं तो उसको उस कंडीशन का जो इमेज है आपको देखने को मिलेगा।
आइए कुछ टर्म है उनको पढ़ते हैं। इंटरफेरेंस ऑफ लाइट, कि जो प्रकाश है उसका व्यतिकरण कैसे होता है। तो इसका उदाहरण देख लीजिए, व्यतिकरण के उदाहरण हमें वो ज़्यादा ज़रूरी हैं। साबुन के बुलबुलों का रंगीन दिखाई पड़ना व्यतिकरण का उदाहरण है। जल की सतह पर फैले तेल की परत का रंगीन दिखाई पड़ना ये भी व्यतिकरण का उदाहरण है। और सीडी का रंगीन दिखाई पड़ना ये भी व्यतिकरण का उदाहरण है। दरअसल होता क्या है व्यतिकरण में कि समान आवृत्ति की दो या दो से अधिक कला संबंध प्रकाश तरंगें संचरण करते हुए यदि किसी बिंदु पर मिलती हैं तो उस बिंदु पर ऊर्जा का पुनर्वितरण हो जाता है। ठीक है, तो ये कंस्ट्रक्टिव भी हो सकता है, डिस्ट्रक्टिव भी हो सकता है। तो व्यतिकरण के मेनली हमें उदाहरण देखने हैं। तो अगर ये आपसे सीधे तौर पे पूछा जाए कि किसका उदाहरण है तो व्यतिकरण की ये उदाहरण है। आइए इसके बाद देखते हैं प्रकाश का विवर्तन, diffraction of light. Diffraction of light में क्या होगा, प्रकाश तरंगें अवरोध के किनारों से मुड़ करके आगे संचरण करती हैं, इसे ही प्रकाश का विवर्तन कहते हैं। दरअसल ये जो प्रकाश का विवर्तन है, डिफ्रैक्शन, ये तरंगों में आपने देखा था। तो ये प्रकाश जो है, ये प्रकाश की तरंग प्रकृति को ये दर्शाता है। आप जानते हैं कि डुअल नेचर का होता है, तो ये प्रकाश का विवर्तन इसी को कहा जाता है। किसी अपारदर्शी वस्तु बन वाला बनने वाली छाया जो होती है अपने किनारे पर बहुत ठोस नहीं होती, सुदृढ़ नहीं होती, इसका मतलब वो थोड़ी वो मुड़ जाती है। स्कैटरिंग ऑफ लाइट क्या होता है, तो स्कैटरिंग का एक रूल है कि अपने तरंगदैर्ध्य पर निर्भर करेगा प्रकीर्णन, और किसी प्रकाश के लिए प्रकीर्णन की मात्रा उसके तरंगदैर्ध्य के चतुर्घात के व्युत्क्रमानुपाती होती है। यानी कि जिस रंग का प्रकाश तरंगदैर्ध्य जो है कम होता है उसका प्रकीर्णन अधिक होगा, और जबकि अधिक तरंगदैर्ध्य वाले प्रकाश का प्रकीर्णन कम होगा। तो अधिक तरंगदैर्ध्य किसका होता है विजिबल लाइट में आप बताइए, और कम तरंगदैर्ध्य किसका होता है, तो जिसका अधिक तरंगदैर्ध्य होगा उसका प्रकीर्णन कम होगा, है ना। जैसे लाल का तरंगदैर्ध्य अधिक है तो उसका प्रकीर्णन कम होगा, तो आपको आकाश जो है जो सुबह शाम लाल रंग का दिखाई देता है इसलिए वो आपको दिखाई देता रहेगा। तो लाल रंग के प्रकाश की तरंगदैर्ध्य सबसे अधिक होती है अतः प्रकीर्णन सबसे कम होता है। प्रकीर्णन के उदाहरण देखिए, तो दिन में आकाश का रंग नीला दिखाई देना, समुद्र का रंग नीला दिखाई पड़ना, सूर्य का लाल दिखाई पड़ना सूर्योदय सूर्यास्त में। तो चूँकि लाल का जो है तरंगदैर्ध्य अधिक होता है इसलिए इसका प्रकीर्णन जो है कम से कम होता है। और आप देखें तो रेलवे में जो सिग्नल वगैरह लगाए जाते हैं वो भी लाल रंग के ही लगाए जाते हैं, सारे संकेत लाल रंग में ही लगाए जाते हैं ताकि उसका स्कैटरिंग कम हो, प्रकीर्णन कम हो और वो दूर तक दिखाई देता रहे। तो दरअसल अणुओं के द्वारा प्रकाश के प्रकीर्णन का जो गहन अध्ययन है वो सी वी रमन जो हमारे महान वैज्ञानिक उन्होंने किया था। तो उन्नीस को उन्नीस सौ बीस के दशक में उन्होंने ये काम किया था। तो रमन को 1930 में इसी काम के लिए भौतिकी का नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। एक बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर दिया गया है कि प्रकाश से संबंधित विभिन्न परिघटनाओं के कारण। तो ये क्वेश्चन सिलेक्टेड आपका पूरा इकट्ठा है तो इसको देखना चाहिए, इसको स्क्रीनशॉट भी लेकर रख लीजिए कि पानी में पैदा हुए बुलबुले का चमकना किसके कारण होता है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। हीरे का चमकना पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण होता है। मरुस्थल में मरीचिका पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण होता है।
वास्तविक सूर्योदय से पहले सूर्य का दिखाई देना, ये सारी बातें हम आपको पढ़ा चुके हैं अपने वीडियो में, इसलिए हम सब बहुत डिस्कस नहीं करेंगे। वास्तविक सूर्योदय से पहले सूर्य का दिखाई देना अपवर्तन। आकाश एवं समुद्र का नीला रंग प्रकीर्णन कहलाएगा। सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य का जो लाल रंग होगा, तो ये अभी हमने पढ़ा कि ये प्रकीर्णन होगा, इसमें लाल रंग का जो है उसका न्यूनतम प्रकीर्णन होगा, बाकी अन्य रंग का प्रकीर्णन अधिक होगा। साबुन के बुलबुले रंग का रंग बिरंगा दिखना, तो अभी हमने इसका व्यतिकरण में उदाहरण देखा था। इंद्रधनुष दिखना, तो वर्ण विक्षेपण हो सकता है, परावर्तन हो सकता है, अपवर्तन हो सकता है, पूर्णांतरिक परावर्तन, तो इनका सम्मिलित प्रभाव होता है इंद्रधनुष। तारों का टिमटिमाना किसका उदाहरण है, तो अपवर्तन का है। और दरवाजे की झिर्री से आने वाले प्रकाश का फैलना कहलाता है उसका विवर्तन। एक जो प्रकाश तरंग की बड़ी खास बात होती है पोलराइजेशन, ध्रुवण। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है कभी-कभी कि ध्रुवण किसका नेचर है, तो प्रकाश का है। दरअसल जो प्रकाश तरंगों की प्रकृति है वो अनुप्रस्थ होती है, क्योंकि इससे मतलब समझ सकते हैं कि अगर ये संचरण कर रही प्रकाश तरंग जो समुद्र जो विद्युत क्षेत्र होगा वो सदैव तरंग संचरण की दिशा के लंबवत होता है। तो होता क्या है कि जब प्रकाश उन विभिन्न तरंगों का बना हो जिसमें विद्युत क्षेत्र अलग-अलग तल में हो, तो उसको अध्रुवित प्रकाश कहेंगे, ठीक है। और उससे प्राप्त प्रकाश जो है अध्रुवित प्रकाश का जो सूर्य से आता है वो अध्रुवित प्रकाश का ही उदाहरण है। जब एक ही तल में होगा तो ध्रुवित प्रकाश होगा, यानी कि अध्रुवित प्रकाश से ध्रुवित प्रकाश प्राप्त करना ध्रुवण कहलाता है और ये पोलेराइड द्वारा किया जाता है। इसका उपयोग देख लेते हैं। तो पोलेराइड को धूप के चश्मों, खिड़कियों के शीशों आदि में तीव्रता नियंत्रित करने में उपयोग किया जाता है। फोटोग्राफी कैमरों एवं थ्री डी चलचित्र कैमरों में भी इसका उपयोग किया जाता है। प्रकाश के इस गुण का उपयोग जो है विलयनों की सांद्रता ज्ञात करने में भी किया जाता है। एक आता है डॉपलर इफेक्ट। तो डॉपलर इफेक्ट क्या है कि प्रकाश के लिए डॉपलर प्रभाव के कारण तरंगदैर्ध्य में आभासी जो वृद्धि होती है तो उसको अभिरक्त विस्थापन रेड शिफ्ट या तरंगदैर्ध्य में आभासी कमी को नीला विस्थापन ब्लू शिफ्ट कहते हैं। तो इसमें डॉपलर इफेक्ट तो वही है कि सापेक्षिक गति के कारण प्रेक्षक को तरंग की आवृत्ति बदली हुई प्रतीत होती है और इसी जो परिवर्तन आभासी इसी को कहते हैं डॉपलर इफेक्ट। तो जो दूरस्थ खगोलीय पिंड हैं, कृत्रिम उपग्रह, उनके वेग मापने में डॉपलर प्रभाव का उपयोग किया जाता है। तो इस प्रकार हमने प्रकाशिकी चैप्टर को समराइज़ किया। इसके बाद इसमें एक छोटा सा क्वेश्चन सेट है, बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको हम लोग पढ़ेंगे अपने अगले वीडियो में। थर्टी वन क्वेश्चन का सेट है, तो इसको भी बहुत अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।